नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, जय भीम, जोहार। मेरा नाम है Navin kumar. खिसियानी बिल्ली खंबा नोचे। rahulgandhi पर आए सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद bjp की हालत बिल्कुल ऐसी ही होती जा रही है और जब भी अदालत पर उसका बस नहीं चलता तो सीधी धमकी पर उतर आती है कि इस मामले में तो नहीं, उस मामले में अंदर तो करेंगे ही। आपने सुना भी होगा, पिछले दिनों केंद्रीय मंत्री मीनाक्षी लेखी संसद में ही धमकाने लगी थी, खुलेआम बोल रही थी कि ज्यादा बोलोगे तो तुम्हारे घर ईडी पहुंच जाएगी, इसलिए बेहतर है चुपचाप बैठे रहो।
और ये बात, अरे ईडी, एक मिनट, एक मिनट शांत रहो, तुम्हारे घर ना ईडी आ जाए। और ये बात, अरे ईडी, एक मिनट, एक मिनट शांत रहो, तुम्हारे घर ना ईडी आ जाए।
यह है केंद्रीय संस्कृति मंत्री की राजनीतिक संस्कृति और उनकी पार्टी के संस्कार। भरी संसद में विपक्ष के सांसद को धमका रही हैं कि चुप रहो वरना ईडी तुम्हारे घर पहुंच जाएगी। इस तरह के दर्जनों उदाहरण हैं, लेकिन फिलहाल ताजा मामले की बात कर लेते हैं। rahulgandhi पर फैसला आने के बाद क्यों खिसिया गई है bjp और किसे दे रही है धमकी? तो सुनिए, वो सीधे सीधे rahulgandhi को धमकी दे रही है। अब सब जानते होंगे कि rahulgandhi को मोदी सरकार पूरी ताकत लगाकर भी संसद भेजने से नहीं रोक पाई। इसके बाद से bjp में सन्नाटा पसरा हुआ है। एक से एक वाचाल नेताओं की जुबान से बोली नहीं फूट रही है, क्योंकि सब माने बैठे थे कि सुप्रीम कोर्ट का फैसला वही होगा जो विश्वगुरु चाहते हैं। भाजपा को लग रहा था कि सुप्रीम कोर्ट तारीख दे देगा, तारीख पर तारीख लगती रहेगी, सुनवाई चलती रहेगी और तब तक 2024 का चुनाव निकल जाएगा। rahulgandhi को अयोग्य घोषित कर ही दिया है, बंगला छीन ही लिया है, सुरक्षा छीन ही ली है, यह खेल चलता रहेगा। जब कोर्ट का फैसला आएगा तब देखा जाएगा। bjp को सपने में भी उम्मीद नहीं थी कि बाजी पलट सकती है। सुप्रीम कोर्ट ऐसे बेरहमी से सूरत कोर्ट के फैसले को फेंक देगा और फैसले की नीयत पर ही सवाल खड़े कर देगा। सभी के जहन में सवाल उठा कि इस पर bjp क्या कहेगी, इस पर उसकी प्रतिक्रिया क्या होगी। पूरा दिन हर कोई bjp की प्रतिक्रिया का इंतजार करता रहा। पत्रकारों में ढूंढ मची हुई थी, स्मृति ईरानी कहां है, अध्यक्ष जेपी नड्डा कहां है, कोई नहीं मिल रहा तो संबित पात्रा से भी काम चला लेंगे, लेकिन वो भी तैयार नहीं। amitshah याद आ रहे थे, हर वो नेता याद आ रहा था जिसने ये राग अलापा था कि rahulgandhi ने ओबीसी समाज का अपमान किया है। चिल्ला चिल्ला कर कह रहे थे कि rahulgandhi माफी मांगे। लेकिन 4 अगस्त को bjp खेमे में सन्नाटा पसर गया था। सब के सब ईश्वर की तरह अंतर्ध्यान हो गए थे। bjp के नेता सर पकड़े बैठे थे कि अब क्या बोलें। पूरे दिन तैयारी हुई, मुद्दे खंगाले गए, कहीं तो कुछ मिल जाए जिस पर congress को घेर ले।
उसकी जीत को फीका कर दें। इस छानबीन में सुबह से शाम हो गई, लेकिन हाथ कुछ नहीं लग पाया। लेकिन किसी को तो बोलना था, कुछ तो बोलना था, तो पूरा दिन सोचने विचारने के बाद सबको महसूस हुआ कि नैतिकता वैतिकता को मारो गोली, सीधे धमकाना पड़ेगा। लेकिन धमकाए कौन? तो आगे किया गया आईटी सेल के चीफ अमित मालवीय को। उन्होंने चार बजकर चौवालीस मिनट पर एक ट्वीट किया और ट्वीट किया है एक लंबी चौड़ी पोस्ट, और पोस्ट भी क्या, राहुल गांधी को खुली धमकी। इस धमकी की भाषा भी गौर करने लायक है, जरा समझिएगा। हुजूर फरमाते हैं, बकरे की अम्मा कब तक खैर मनाएगी? राहुल गांधी भले ही इससे बच गए हो, लेकिन कब तक? इससे पहले एक मौके पर सुप्रीम कोर्ट ने भी उन्हें गलत तरीके से टिप्पणी के लिए जिम्मेदार ठहराने के लिए उनकी खिंचाई की थी, जो उन्होंने नहीं की थी। इसके अलावा राहुल गांधी के खिलाफ कई अन्य आपराधिक मानहानि के मामले भी लंबित हैं, जिनमें स्वतंत्रता सेनानी के परिवार द्वारा दायर श्रद्धेय वीर सावरकर पर कीचड़ उछालने का हाई प्रोफाइल मामला भी शामिल है। नेशनल हेराल्ड घोटाले में राहुल गांधी भी अपनी मां सोनिया गांधी के साथ आरोपी हैं और फिलहाल जमानत पर बाहर हैं। इनमें से किसी में भी दोषी पाए जाने पर उन्हें फिर से अयोग्य ठहराया जा सकता है। हमें यह नहीं भूलना चाहिए कि लालू प्रसाद, जे जयललिता जैसे दिग्गज नेताओं को दोषी ठहराए जाने के बाद अयोग्यता का सामना करना पड़ा है। राहुल गांधी यहां मुश्किल में हैं, लेकिन फिलहाल संसद कुछ ढिलाई बरत सकती है। इसको कहते हैं रस्सी जल गई लेकिन ऐंठन नहीं गई। आखिरी लाइन पर जरा गौर कीजिएगा, राहुल गांधी यहां मुश्किल में हैं, लेकिन फिलहाल संसद कुछ ढिलाई बरत सकती है। बरत सकती है मतलब राहुल गांधी पर भाजपा की रहम है। वो मानने को कतई तैयार नहीं है कि सुप्रीम कोर्ट ने यह काम भाजपा पर नहीं छोड़ा है। साफ-साफ कह दिया है कि आप खुशी-खुशी जाइए संसद, आपको कोई नहीं रोक सकता। लेकिन अमित मालवीय के ट्वीट से आप भाजपा की खिसियाहट और बौखलाहट का अंदाजा लगा सकते हैं। वो खुलेआम धमकी भरे लहजे में कह रहे हैं कि राहुल इससे भले बच गए हो, लेकिन कब तक बचेंगे? अभी हमारे पास बहुत से मामले हैं, इस मामले में नहीं तो उस मामले में अंदर कर देंगे, आपको चैन से बैठने नहीं देंगे। हालत ये हो गई है कि राहुल गांधी से नफरत के मारे भाजपा उनकी मां तक पहुंच गई है और यह संस्कार भाजपा वालों ने अपने आदरणीय प्रातः स्मरणीय से सीखा है।
और ये बात, अरे ईडी, एक मिनट, एक मिनट शांत रहो, तुम्हारे घर ना ईडी आ जाए। और ये बात, अरे ईडी, एक मिनट, एक मिनट शांत रहो, तुम्हारे घर ना ईडी आ जाए।
यह धमकी तुक्के में नहीं दी गई थी। 3 अगस्त को दिल्ली सेवा विधेयक पर लोकसभा में चर्चा चल रही थी। विपक्ष टोकाटाकी कर रहा था मणिपुर को लेकर। इस पर मीनाक्षी लेखी ने चेतावनी दे दी कि ईडी आपके घर आती ही होगी। जब उनके बयान पर आपत्ति जताई गई तो लेखी ने यह कहकर पल्ला झाड़ लिया कि टिप्पणी मजाक में की गई थी। अब लोग पूछ रहे हैं कि सच्चाई मुंह से फिसल ही जाती है या वाकई कुछ और बात है। राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के प्रवक्ता क्लाइड क्रेस्टो ने कहा कि लोकसभा में लेखी की भड़काऊ धमकी ने विपक्ष के आरोपों को साबित कर दिया है कि सरकार केंद्रीय एजेंसियों का दुरुपयोग कर रही है। वहीं भारतीय युवा कांग्रेस के अध्यक्ष बीवी श्रीनिवास ने कहा कि क्या लोकसभा में लेखी की टिप्पणी एक चेतावनी या धमकी थी, लेकिन सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद बीजेपी इस धमकी का मुंह राहुल गांधी की तरफ मोड़ देगी, इसका अंदाजा किसी को नहीं था। वो भी तब जब फैसला आने के बाद वो संसद पहुंचे भी नहीं है, उनका घर भी उन्हें वापस नहीं मिला है, उनकी सुरक्षा भी उनको वापस नहीं मिली है, उन्होंने कुछ कहा भी नहीं है। तो क्या ये धमकी राहुल गांधी को इस बात के लिए दी गई है कि सुप्रीम कोर्ट ने आपकी संसद सदस्यता बहाल जरूर कर दी है, लेकिन जब संसद में आए तो उन मुद्दों पर जुबान खोलने की हिमाकत मत कीजिएगा जो हमारे महामानव को असहज करते हैं। आपको याद होगा राहुल गांधी ने भरी संसद में मोदी की आराम फरमाती उस तस्वीर का पोस्टर लहरा दिया था जिसमें वो गौतम अडानी के जहाज में आराम फरमाते नजर आ रहे हैं। ऐसे में अब सभी की निगाहें उस दिन पर टिकी हैं जिस दिन राहुल गांधी संसद में वापसी करेंगे, और सबसे ज्यादा इंतजार किसी और को नहीं, खुद बीजेपी को है। इस वीडियो में इतना ही, लेकिन अगर आपने Article19 India को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन कीजिए, बेल आइकॉन दबाइए, घंटी जैसी आकृति लाइक कीजिए और कमेंट करके बताइए हमारा वीडियो आपको कैसा लगा। यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक कीजिए, इंस्टाग्राम पर हमें फॉलो कीजिए और हमारा ट्विटर हैंडल है Article19_India और मेरा ट्विटर हैंडल है नवीन जर्नलिस्ट, आप मुझे भी फॉलो कर सकते हैं। नमस्कार।